Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने विचार दूसरों तक ऐसे पहुंचाएं। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि आप अपने मन की बात कैसे दूसरों को बता सकते हो, वो भी अपने विचारों से। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हमारे विचार हम दूसरों तक क्या पहुंचा सकते हैं? ऐसा थोड़ी होता है, हमारे विचार ऐसे तो किसी के पास नहीं जाते। दरअसल जब हम अपने विचारों से यूनिवर्स से कनेक्ट हो सकते हैं, अपनी विश को मांग सकते हैं, हम गॉड से कनेक्ट हो सकते हैं, हम प्रेयर कर सकते हैं, तो क्या हम अपने विचार किसी दूसरे पर्सन को नहीं बता सकते? हमारे विचार ना बहुत पावरफुल होते हैं और कई सारी बुक्स में ये लिखा है कि हमारे विचार बहुत आगे तक ट्रैवल करते रहते हैं। हमारे विचारों की शक्ति से हमेशा हमारी लाइफ में कई सारी चीज़ें अट्रैक्ट होते रहती हैं। जब आप चाहते हो ना कि आप अपने मन की बात किसी और इंसान को बता दो, तो आपको अपने विचारों की पूरी पावर लगा के उसे वो बात पहुंचानी पड़ेगी। अब जब हम इस बात को सुनते हैं ना, तो हमें लगता है कि हमें उस इंसान को जो बताना है, हमें कंटिन्यू उसके बारे में सोच सोच के उस पर्सन को बताना पड़ेगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल आपको एक बात को समझना पड़ेगा, जैसे ही आपने उस पर्सन को उन सारे विचारों के बारे में, उन सारी बातों के बारे में बता दिया ना कि आप उससे क्या चीज़ कहना चाहते हो, आप उससे कौन सा काम करवाना चाहते हो और आप अपने दिल में किसी बात के लिए कौन सी चीज़ों को फील कर रहे हो, जैसे ही आपने उस इंसान को वो सारी बातें मेडिटेशन में जाके बता दी ना, उसकी सोल को याद करके, उसके बाद आपको पूरे दिन में अपनी वो बातों को याद नहीं करना है। ऐसा इसलिए इंपॉर्टेंट है ना क्योंकि वो विचार को आप ट्रैवल फ्री होके करने दो, क्योंकि जैसे ही आप उस विचार को छोड़ देते हो ना, उसी समय वो सारे विचार फ्री होके उस इंसान के पास जाने लग जाते हैं। पर जैसे ही आप पूरे दिन उस विचार को पकड़े रहते हो ना और बार-बार उसके बारे में सोचते रहते हो, बार-बार एक सर्कल सा घूमता रहता है ना, तो वो इंसान के पास वो सारे विचार नहीं पहुंच पाते हैं। इस तरह से करके हम अपनी फेवरेट बातें यूनिवर्स को तो बता सकते हैं, पर उस इंसान को वो सारी बातें हम नहीं बता सकते हैं। तो इसीलिए जब आप अपने मन की बातें किसी इंसान को बताना चाहते हो ना, तो आपको उन विचारों को वहीं मेडिटेशन में ही छोड़ के आना पड़ेगा, उसी अवस्था में उन चीज़ों को छोड़ के आना पड़ेगा। क्योंकि जैसे ही ना हम अपने विचारों को उस मेडिटेशन में छोड़ के आ जाते हैं ना, वहाँ हम उन्हें फ्री होके काम करने के लिए मौका दे देते हैं। ये ठीक उसी तरह से काम करता है ना जैसे हमारी सांस आती है और जाती है, जैसे हमारी सांस आ रही है और जा रही है, तो उसके बीच में भी ज़रा सा गैप रहता है, ज़रा सा स्पेस रहता है, और उसी स्पेस पे हम फील करते हैं कि कैसे हम पूरी तरह शांत हैं। अगर आप इस बात को समझ नहीं पा रहे हो तो उस इंसान से जाके पूछिए जो कई सालों से मेडिटेशन कर रहा है, वो आपको ये बताएगा कि जब हमारी सांस आती है और जाती है उसके बीच में बहुत बड़ा फ़र्क होता है, उसके बीच में बहुत ज़्यादा स्पेस रहता है, और उसी स्पेस में आपको वो फेवरेट चीज़ें मिल जाती है, आपके काम बन जाते हैं जो आप यूनिवर्स से मांगना चाहते हो, जो आप करना चाहते हो।
जब आप उस मेडिटेशन में उन विचारों को छोड़ आते हो ना, उस स्पेस में छोड़ आते हो, उसके बाद ही वो विचार उस इंसान के पास पहुंच जाते हैं। आपको स्पेस में उन विचारों को जाकर छोड़ना है, आपको बार-बार उन विचारों के बारे में सोचते नहीं रह जाना। जब आप ऐसा कंटिन्यू टू थ्री डेज तक फॉलो करते हो ना, तो आप समझ जाओगे कि जो चीज़ें आप उसे कहना चाह रहे थे, नहीं कह पा रहे थे ना, वो कितने आराम से आपने मेडिटेशन में उस इंसान को जाकर समझा दिया है। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.